हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम science का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे। ये science के 1000 क्वेश्चंस की एक सीरीज़ है। railway के लिए मैंने स्पेशली इस सीरीज़ को लेके आई हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये वो क्वेश्चंस हैं जो एग्ज़ाम में हमेशा रिपीट होते रहते हैं और आने वाले एग्ज़ाम में भी इनके आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन और सीरीज़ का वन थर्टी एट क्वेश्चन। क्वेश्चन है डीएनए का आशय क्या है या डीएनए का फुल फॉर्म क्या है। तो, अ, डीएनए का फुल फॉर्म है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। यही है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक स्थानांतरित इन्हीं के द्वारा जीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लोरोफिल जो होता है उसका रंग क्या होता है। क्लोरोफिल वही होता है जिसके कारण पत्ती का रंग हरा होता है। मैग्नीशियम इसका प्रमुख अवयव होता है। क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि क्लोरोफिल का मेन अवयव कौन सा, कौन सी धातु है, तो इसकी जो मेन धातु है क्लोरोफिल की वो है मैग्नीशियम। तो क्लोरोफिल रंजक का रंग क्या कौन सा होता है, तो क्लोरोफिल रंजक का रंग होता है हरा। किस जीवाणु से दही बनाने में मदद मिलती है, तो लैक्टोबैसिलस ऐसा जीवाणु है जो दही बनाने में मदद करता है। सबसे हल्का तत्व कौन सा है, तो सबसे हल्का तत्व हाइड्रोजन है। याद रखिएगा सबसे हल्का तत्व हाइड्रोजन है जिसका परमाणु क्रमांक वन होता है। ईस्ट खमीर में जनन किसके माध्यम से होता है, आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा ईस्ट में द्विखंडन। तो ईस्ट में और या खमीर में जो जनन होता है वो द्विखंडन के माध्यम से होता है। पौधों का कौन सा भाग सांस लेता है, तो पौधों की जो पत्ती होती है वो सांस लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूक्ष्म छिद्र होते हैं जो पत्तियों के फलक पर पाए जाते हैं। ऐसे कौन से सूक्ष्म छिद्र होते हैं जो, जो, जो पत्ती होती है, जैसे ये पत्ती है और इसमें जो छोटे-छोटे छिद्र आप पाए जाते हैं, इन छिद्र को हम क्या बोलते हैं, इन छिद्र को बोला जाता है स्टोमेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोशिका दीवार कहाँ पाई जाती है, तो कोशिका दीवार पादप कोशिका में पाई जाती है। सबसे बड़ा पुष्प दुनिया का कौन सा है, तो वो है रेफ्लीसिया। पौधे का आहार कारखाना कहाँ है, कहाँ है पौधे का, कहाँ कौन सी ऐसी चीज़ है जिस पर पौधा खाना बनाता है, तो वो है पत्तियाँ। एक मेगाबाइट किसके बराबर होता है, तो ये होता है दस सौ चौबीस किलोबाइट के बराबर। एक मेगाबाइट बराबर दस सौ चौबीस किलोबाइट। किस विटामिन को एस्कॉर्बिक एसिड भी कहा जाता है, तो वो कहा जाता है विटामिन सी को। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। किसी परमाणु की द्रव्यमान संख्या किसके बराबर होती है, तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होती है। जैसे कि आपके जितने भी प्रोटॉन रहेंगे, जैसे कि कोई परमाणु है उसमें सात प्रोटॉन हैं और सात इलेक्ट्रॉन हैं, तो प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन जो हो जाएगा आपका द्रव्यमान संख्या हो जाएगा। फोबोस और डेमोस किसके उपग्रह हैं? फोबोस और डेमोस किसके उपग्रह हैं? तो जो फो फोबोस और जो डेमोस हैं वो किसके उपग्रह हैं? वो है मंगल ग्रह के। फोबोस और डेमोस मंगल ग्रह के उपग्रह हैं। ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही का अवशोषण किसका कारण है? तो ये है केशिका क्रिया का गुण है। ब्लॉटिंग पेपर द्वारा स्याही का अवशोषण केशिका क्रिया का गुण है। नेक्स्ट है, किसी मनुष्य के मूत्र में अपशिष्ट पदार्थ के रूप में क्या होता है? किसी मनुष्य के मूत्र जो होता है उसमें अपशिष्ट पदार्थ के रूप में क्या होता है, जैसे तीक्ष्ण गंध भी आती है, तो ये होता है यूरिया। यूरिया का फॉर्मूला होता है N H two C O N H two. यही एक अवयव है जो मूत्र में पाया जाता है, जो अपशिष्ट पदार्थ होता है और जिसमें से गंध आती है। विषाणु में क्या आता, क्या होता है? तो विषाणु में डीएनए भी होता है जिसको हम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं, और आरएनए भी होता है जिसको हम राइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं। मलेरिया रोग किस मच्छर के काटने से होता है? तो मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया हो जाता है। न्यूटन के पहले सिद्धांत को और क्या कहते हैं? तो न्यूटन के पहले सिद्धांत को जड़ता का सिद्धांत भी कहते हैं। हेमेटाइट किसका अयस्क है? तो हेमेटाइट लोहे का अयस्क है। नेफ्रोलॉजी किसका अध्ययन है? नेफ्रोलॉजी गुर्दे का अध्ययन है। नेफ्रोलॉजी किसका अध्ययन है? गुर्दे का अध्ययन है। किसकी कमी से बच्चों में रिकेट्स होता है? तो विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स हो जाता है। याद रखिएगा, किसकी कमी से रिकेट्स होता है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव पित्त की प्रकृति कैसी होती है? तो मानव का जो पित्त होता है उसकी प्रकृति अम्लीय होती है। मानव पित्त की प्रकृति कैसी होती है? तो मानव पित्त की जो प्रकृति होती है वो अम्लीय होती है। एम्पियर किसकी इकाई है? जिसको हम एम ए बोलते हैं, तो एम्पियर किसकी इकाई है? विद्युत धारा की इकाई है। विद्युत धारा इसको हम आई से डिनोट करते हैं और विद्युत धारा को हम करंट भी इंग्लिश में बोलते हैं। इसकी धारा इकाई क्या है, यूनिट क्या है? तो इसकी यूनिट एम्पियर है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस। ऐसे ही ऐसे ही और क्वेश्चंस के लिए आप मुझे फॉलो करते रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर इसके पहले के पार्ट नहीं देखे हैं, पार्ट फाइव तक मैं इसको बना चुकी हूँ, तो आप इसको देख लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड्स आप मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरे नाम akanksha sharma या मेरी यूज़र आईडी आकांक्षा G.k से। Okay friends, thank you.